हेलो दोस्तों, welcome back. 100 days communication challenge के नौवें दिन में आपका स्वागत है। क्या आपने कभी सोचा है कि ज़िंदगी किसी के लिए मुश्किल और किसी के लिए आसान क्यों होती है? वेल, आज हम लोग इसी बारे में बात करेंगे। ज़िंदगी को आसान और मुश्किल बनाने में दो फैक्टर मायने रखते हैं। नंबर एक लक फैक्टर और नंबर दूसरा ह्यूमन फैक्टर। तो सबसे पहले लक की बात करते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, कोई एक गांव में पैदा हुआ है और कोई एक शहर में पैदा हुआ है। ऑब्वियसली जो शहर में पैदा हुआ है उसको ज़्यादा प्रिविलेज मिलेगी और जो गांव में पैदा हुआ है वो थोड़ा सा अंडर प्रिविलेज्ड होगा, बिकॉज शहर में अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर है, अच्छा एजुकेशन सिस्टम है, अच्छे स्कूल्स हैं, कॉलेजेस हैं, यूनिवर्सिटी हैं और शहर में सब कोई ग्रोथ की बातें करता है, डेवलपमेंट की बातें करता है। बट गांव में ऐसा नहीं है। गांव में ना ही अच्छा स्कूल्स है, ना ही कोई यूनिवर्सिटी है और ना ही कोई कॉलेज है। और गांव के लड़के को अगर लाइफ में कुछ आगे बढ़ना है, कुछ करना है, तो उसे कुछ ज़्यादा ही एफर्ट करना पड़ेगा, उसके उसे थोड़ा सा ज़्यादा मुश्किलों का सामना करना पड़ेगा, थोड़ा सा ज़्यादा फेलियर्स और सेटबैक्स का सामना करना पड़ेगा। बट शहर के लड़के को ऐसा नहीं करना पड़ता है। शहर में इतना स्ट्रगल नहीं होता है जितना कि गांव में होता है। अब बात करते हैं दूसरे फैक्टर की, human factor. You know human factor इतना पावरफुल है कि ये जो लक फैक्टर है ज़िंदगी को आसान और मुश्किल बनाने में, ये ह्यूमन फैक्टर अगर चाहे, इंसान चाहे तो अपने लक को बदल सकता है, अपने मेहनत से, टैलेंट से, हार्डवर्क से, स्किल से, विल से। तो इंसान एक पावरफुल प्राणी है जो अपने लक को, अपने किस्मत को बदल सकता है। Isse related ek quote याद आता है कि इंसान चाहे तो ज़िंदगी को आसान बना सकता है, फिर मुश्किल बना सकता है। तो ज़िंदगी, कोट ये है कि ज़िंदगी किसी के लिए कब मुश्किल और किसी के लिए कब आसान होती है। जब इंसान aasan kaam करने लगता है तो ज़िंदगी उसके लिए मुश्किल हो जाती है, और जब कोई इंसान चैलेंजेस को फेस करता है, तब चैलेंजेस को फेस करता है और मुश्किल काम करता है तो ज़िंदगी उसके लिए आसान हो जाती है। Isse related stoic का एक कोट भी है कि BE COMFORTABLE WITH BEING UNCOMFORTABLE। मतलब जब आप अनकंफर्टेबल चीज़ों को करने के लिए कंफर्टेबल हो जाते हो तब आपको असली ग्रोथ मिलती है, तब आप लाइफ में आगे बढ़ते हो। लाइफ में आगे आप कंफर्ट जोन में नहीं मिलती। लाइफ में अगर आप आगे बढ़ना चाहते हो तो आपको कंफर्ट जोन में रहकर आगे नहीं बढ़ सकते। आप आपको कंफर्टेबल चीज़ करना पड़ेगा, आपको फेलियर्स का सामना करना पड़ेगा, आपको मुश्किलें देखनी पड़ेगी, तभी आप लाइफ में आगे बढ़ सकते हो और सक्सेसफुल बन सकते हो और ग्रोथ पा सकते हो। बिना अनकंफर्टेबल सिचुएशन के आपको ग्रोथ नहीं मिल सकती।
तो इस वीडियो को बनाने का मेरा मकसद एक ही है कि अगर कभी भी लाइफ में फेलियर्स आए, सेटबैक आए या फिर अनकंफर्टेबल सिचुएशंस आए, तो आपको उससे घबराना नहीं है, बल्कि उसे फेस करना है, उसे गले लगाना है। Because at the end growth उसी से मिलती है। नहीं, अगर उसे हम लोग गले नहीं लगाएंगे तो फिर हमें ग्रोथ नहीं मिलेगी। तो आज के लिए इतना ही। ये वीडियो कैसा लगा कमेंट्स में ज़रूर बताएं और मेरी इस जर्नी को सपोर्ट करने के लिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए थैंक यू सो मच।